हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं कुमार गौरव और गैलेक्सी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग अपने Geography का एक बहुत ही awesome topic land resource and agriculture यानी भू संसाधन और कृषि को पढ़ने जा रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है, एग्रीकल्चर एक कृषि प्रधान देश है और यहां लोगों का प्रमुख व्यवसाय भी कृषि ही है। आदिकाल से ही सिंधु घाटी सभ्यता में भी लोगों का प्रमुख व्यवसाय कृषि था, तो आदिकाल से ही भारत में सिंधु जो है वो कृषि जो है वो व्यवसाय रहा है। आइए स्टार्ट करते हैं अब आज का टॉपिक। सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर रहे हैं लैंड रिसोर्स। लैंड रिसोर्स का मतलब होता है भूमि संसाधन क्या होते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, पहले से जानते हैं कि हमारे देश का टोटल एरिया, भारत का कुल क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। यानी ये हमारा भू संसाधन है, ये हमारा लैंड रिसोर्स है। एक देश की सीमा के अंदर आने वाले स्थलीय क्षेत्र उस देश का भू संसाधन कहलाते हैं। इंटरनल बाउंड्रीज या domestic boundaries of any country is known as the land resource. किसी भी देश की आ, स्थलीय सीमाएं जो देश की सीमाओं के अंदर आ रही हैं, आ, उस क्षेत्र को जो है वो भू संसाधन कहा जाता है। और सभी प्राकृतिक लैंड रिसोर्स, सभी नेचुरल रिसोर्सेज में, सभी प्राकृतिक संसाधनों में सबसे महत्वपूर्ण संसाधन भूमि संसाधन को माना जाता है। और भूमि संसाधन ये एक ऐसा संसाधन भी है जिसकी क्वांटिटी यानी मात्रा हमारे पास निश्चित है। हम ये भी कह सकते हैं ये गॉड गिफ्टेड, ये गॉड गिफ्टेड जो है रिसोर्स है, ये भगवान के द्वारा हुआ दिया हुआ संसाधन है। और ये भी कह सकते हैं हम लोग कि ये पैसिव रिसोर्स है। पैसिव रिसोर्स मतलब जैसे ये खुद काम नहीं करता, इस पर हम लोग काम करते। जैसे कहीं हम कृषि उगा रहे हैं, कहीं हम इंडस्ट्री लगा रहे हैं, कहीं हम लोग जो है कॉल सेंटर ओपन कर रहे हैं, तो ये क्या है, ये एक जो है, ये एक जो है क्या है, पैसिव फैक्टर है। आइए डिस्कशन करते हैं कि सर भारत में विभिन्न प्रकार की भू आकृतियां मतलब लैंड शेप्स भारत में अलग-अलग तरीके की पाई जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करें तो हमारे देश के 43% पार्ट पर मैदान यानी प्लेन्स हैं, 30% पार्ट पर आ, माउंटेन्स, यानी 30% भाग पर जो है वो पर्वत हैं, और बचे हुए 27% पार्ट जो है वो प्लाटू यानी पठारी क्षेत्र है, प्लाटू यानी पठारी क्षेत्र है। आइए डिस्कस करते हैं चीजों को। सबसे पहले देखिएगा, सबसे पहली बात हमारे देश में, भारत में भूमि उपयोग श्रेणी यानी किस कैटेगरी में कितनी हम लैंड यूज करते हैं, भूमि संसाधन का प्रयोग कितना हो रहा है। तो इसके लिए हम जरा एनसीईआरटी के द्वारा जो ये आ, फोटो रिलीज किया गया है उसे हम देखते हैं। सबसे पहले वन के अधीन क्षेत्र यानी फॉरेस्ट एरिया, हम अभी शायद लास्ट क्लास में ही हम लोगों ने वेजिटेशन को डिस्कस किया था और वेजिटेशन में हमने पढ़ा था कि प्रेजेंटली हमारे देश के forty, twenty four point six seven percent part पर फॉरेस्ट यानी वन है, यानी हमारे देश का जो लगभग एरिया 32-33 लाख आ, किलोमीटर स्क्वायर है उसमें से 24.67% लैंड यानी हम वनों में प्रयोग करते हैं। उसके बाद बंजर और व्यर्थ भूमि मतलब वेरिन एंड वेस्ट भूमि, ऐसी भूमि जो बहुत टाइम से क्या है वेस्ट पड़ी हुई है, बंजर है, पहाड़ी क्षेत्र है, मरुस्थलीय है और उसे किसी भी तकनीक के प्रयोग से एग्रीकल्चर के लिए नहीं बनाया जा सकता है, उसे किसी भी तकनीक से एग्रीकल्चर के लिए नहीं बनाया जा सकता है, इसे हम लोग बंजर या व्यर्थ भूमि कहते हैं। जबकि दूसरा गैर कृषि कार्य में प्रयुक्त भूमि, ऐसी जो वर्तमान में कृषि के अलावा अन्य कार्यों में प्रयोग की जाती है, वो ऐसी भूमि जो कृषि को छोड़ करके, जैसे एग्जाम्पल के लिए चारागाह, चारागाह मतलब इस प्रकार की भूमि जो चारागाह पशुओं के लिए जो चारागाह होता है उसमें प्रयोग की जा रही है, और ये ग्राम पंचायत और सरकार का स्वामित्व होता है, इसमें ग्राम पंचायत और सरकार का स्वामित्व होता है। इसके अलावा तरु फसलें उपवन के अंतर्गत देखिए बहुत सारी जगह सरकार क्या करती है, गार्डन बना देती है या फलदार वृक्ष लगा देती है या मुख्य भूमि निजी क्षेत्र के स्वामित्व में आ जाती है, तो ऐसी भूमि को तरु फसल या उपवन क्षेत्र के अंतर्गत माना जाता है। ये भी गैर कृषि भूमि है, ये भी गैर कृषि भूमि है। कृषि योग्य व्यर्थ भूमि ये क्या होती है, तो इसमें उस भूमि को शामिल किया जाता है जिसमें पिछले पांच वर्षों से अधिक समय से खेती नहीं की गई है और वर्तमान तकनीक द्वारा इसमें सुधार करके कृषि योग्य बनाया जा सकता है।
इसे कृषि योग्य व्यर्थ भूमि कहा जाता है, जिस पे पांच साल से खेती नहीं की गई है, लेकिन आधुनिक पद्धति का प्रयोग करके इसे एग्रीकल्चर के लायक बनाया जा सकता है। वर्तमान परती भूमि है, वर्तमान present layer land, present layer land ऐसी भूमि जिसमें एक वर्ष या उससे कम समय से खेती नहीं हुई है और ऐसा इस भूमि की उर्वरता और पौष्टिकता की कमी की वजह से जो है वो हुआ है, तो ऐसी भूमि को हम लोग वर्तमान परती भूमि कहते हैं। ऐसी भूमि जिसमें एक वर्ष या उसके कम समय तक कृषि हुई नहीं है और ऐसा इस भूमि की उर्वरता और पौष्टिकता की प्राकृतिक रूप से वापस लाने के लिए किया जाता है, तो इसे हम लोग परती भूमि कहते हैं। पुरातन परती भूमि एस वर्ग की भूमि में शामिल किया जाता है जो एक वर्ष से अधिक लेकिन पांच वर्ष से कम समय तक कृषि न की गई हो, इसे क्या कहते हैं? पुरातनी परती भूमि। अच्छा, और निबल बोया क्षेत्र, तो ये वह एरिया होता है जिसमें वर्तमान समय में क्या हो रही है, फसल उगाई जा रही है और काटी जा रही है, तो इसे निबल बोआ क्षेत्र जो है वो कहते हैं। निबल बोआ क्षेत्र जो है वो इसे कहते हैं। ये भूमि के हमारे देश में क्या थे, ये भूमि के आ, प्रकार थे। अच्छा, अब देखिए स्वामित्व मतलब land classified on the basis of ownership. Ownership के आधार पर निजी भू संपत्ति वह भूमि जिस पर एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह का स्वामित्व हो उसे निजी भू संपत्ति कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लोगों के पास खेती होती है, प्लॉट होता है, घर होता है, तो ये क्या है, निजी भू संपत्ति है। साझा भू संपत्ति, साझा भू संपत्ति जिस पर किसी एक व्यक्ति या व्यक्तियों के समूह का अधिकार नहीं होता है बल्कि संपूर्ण समाज का अधिकार होता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे सामुदायिक वन या चारागाह, सामुदायिक वन या चारागाह, गांव में सामुदायिक भवन भी बने होते हैं। अच्छा, साझा भू संपत्ति संसाधन को सामुदायिक प्राकृतिक संसाधन भी कहा जाता है, कम्युनिटी नेचुरल रिसोर्स भी कहा जाता है, क्योंकि इनका उपयोग संपूर्ण समाज के द्वारा किया जाता है, पूरे समाज के द्वारा इनका प्रयोग किया जाता है। साझा भू संपत्ति द्वारा गांव के भूमिहीन किसानों को अधिकतर फायदा मिलता है, क्योंकि वह अपने जीवन यापन के लिए मुख्य रूप से पशुपालन पर ही निर्भर होते हैं, पशुपालन पर ही निर्भर होते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग इसकी बात करें किसकी, agriculture land use in India, तो देखिए सुनिएगा, हमारे देश में एग्रीकल्चर कृषि जो है प्रमुख व्यवसाय ही नहीं, लोगों का आजीविका का साधन भी है। एक बड़ी जनसंख्या अपनी आजीविका के लिए काय पर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर पर निर्भर है, एग्रीकल्चर पर बेस्ड है। और इसमें, इसमें मैं आपको बताऊं, इसे प्राइमरी सेक्टर या प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है, इसे प्राइमरी सेक्टर या प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। और इसमें अगर हम देखें सेकेंडरी और टर्सरी क्षेत्र की तुलना में प्राथमिक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र भूमि पर अधिक निर्भर होता है। कृषि में भूमि का अधिक महत्व होता है क्योंकि फसल की गुणवत्ता और मात्रा भूमि की गुणवत्ता पर निर्भर करती है। किसी भी भूमि की, किसी भी फसल की, किसी भी फसल की क्वांटिटी या फसल किस रेशियो में उत्पादित हुई है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि उसमें कृषि योग्य भूमि का अधिक महत्व है, क्योंकि फसल की गुणवत्ता एवं मात्रा भूमि की गुणवत्ता पर निर्भर करती है। अच्छा, आगे देखें, आगे समझें जरा चीजों को, तो देखिएगा हम आपको बताएं, भारत में कृषि योग्य भूमि की बात करें तो बेसिकली भू संसाधनों में यहां कृषि योग्य भूमि जो है, कृषि योग्य भूमि जो है, कृषि योग्य भूमि जो है वो भारत में लगभग 43% है और स्पेशली नॉर्थ इंडिया, उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्रों में ये बहुत ज्यादा उपजाऊ क्षेत्र है। और देखिए समस्त कृषि भूमि संसाधनों का अनुमान क्या किया जाए, नवल बोया क्षेत्र, वर्तमान पुरातन परती भूमि और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि को जोड़कर लगाया जाता है। और फसल गहनता, फसल गहनता ये वाला फॉर्मूला आप यूज करते हैं, लेकिन पस-, फसल गहनता होती क्या है, तो देखिए एक वर्ष में, एक वर्ष में एक किसी खेत में उगाई गई फसलों की संख्या, एक वर्ष में या एक निश्चित समय में उगाई गई फसलों की संख्या को फसल गहनता कहा जाता है। उगाई गई फसलों की संख्या को फसल गहनता कहा जाता है। अब देखिए कृषि के प्रकार, संचित इरिगेटेड कृषि, इरिगेटेड एग्रीकल्चर यानी संचित कृषि। संचित कृषि सिंचाई के उद्देश्य के आधार पर दो भागों में बांटी जाती है। एक तो होती है रक्षित सिंचाई कृषि और दूसरी उत्पादक सिंचाई। रक्षित सिंचाई कृषि, इसका मुख्य उद्देश्य होता है आर्द्रता की कमी के कारण फसलों को नष्ट होने से बचाना एवं वर्षा के अतिरिक्त जल की कमी को सिंचाई द्वारा पूरित किया जाना। ये रिजर्व इरिगेटेड कृषि होती है जिसका उद्देश्य होता है आर्द्रता की कमी के कारण फसलों को नष्ट होने से बचाना एवं वर्षा के अतिरिक्त जल की कमी को सिंचाई द्वारा पूरा करना। उत्पादक सिंचाई, प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव इरिगेटेड, तो इसका उद्देश्य फसलों को पर्याप्त मात्रा में जल उत्पादन, जल उत, जल उपलब्ध कराकर उत्पादकता को बढ़ाना है। फसलों को पर्याप्त मात्रा में जल उपलब्ध कराकर उत्पादकता को बढ़ाना है। अच्छा, फिर उसके बाद और कौन सी, देखिए वर्षा पर निर्भर कृषि, शुष्क भूमि कृषि, जहां 75 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है उसे शुष्क भूमि कृषि, डेजर्ट लैंड एग्रीकल्चर कहते हैं। और इस क्षेत्रों में रागी हो गई, बाजरा हो गया, मूंग, चना, ग्वार, ये सब फसलें उगाई जाती हैं। आर्द्र भूमि कृषि, ऐसी कृषि जहां वर्षा जल की मात्रा मात्रा की आवश्यकता पौधे को अधिक होती है और पौधे को अधिक होती है, ऐसी भूमि को वेटलैंड एग्रीकल्चर कहते हैं। इन प्रदेशों में बाढ़ तथा मृदावर्धन की समस्या रहती है क्योंकि बारिश ज्यादा होती है और इसमें चावल, जूट, गन्ना आदि की कृषि की जाती है, आदि की कृषि जो है वो की जाती है। अच्छा, अब देखिए भारत की फसल ऋतुएं, आप सब लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि हमारे देश में तीन तरह की फसलें होती हैं, रबी की, खरीफ की, जायद की। देखिए रबी की फसल से स्टार्ट करते हैं। रबी की फसलें ऐसी फसलें हैं जो दीपावली पर बोई जाती है, दीपावली के आसपास और होली के आसपास काट ली जाती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अक्टूबर और नवंबर में बोई जाती हैं, मार्च अप्रैल में काट ली जाती हैं। तो रबी की फसलें जो उत्तर भारत में होती हैं वो गेहूं हो गया, चना हो गया, सरसों हो गया और जौ हो गया। जो साउथ इंडिया में है और रबी की फसल में है, जैसे चावल हो गया, मक्का हो गया, रागी हो गई, मूंगफली हो गई, ये दक्षिण भारतीय राज्यों में है। जबकि खरीफ की फसल जो कि जून से सितंबर तक रहती है, तो चावल हो गया, कपास हो गया, बाजरा हो गया, मक्का हो गया, ज्वार हो गया, अरहर, तूर की दाल हो गई। जबकि दक्षिण भारतीय राज्यों में चावल, मक्का, रागी, ज्वार तथा मूंगफली, ये सारे के सारे दक्षिण भारतीय राज्य हैं। जायद की फसलें, जायद की फसलों में वनस्पति, सब्जियां, फल हो गए, चारा फसलें हो गई। इसके साथ साथ साउथ इंडिया में भी सब्जी, चारा फसलें और चावल को रखा गया है और ये अप्रैल से जून तक होती हैं। अप्रैल से जून, अप्रैल में सीजन स्टार्ट होता है नए वर्ष का और जून तक होती हैं जायद की फसलें। फिर जून से सितंबर खरीफ की फसलें और अक्टूबर से मार्च तक जो है वो कौन सी होती हैं, तो वो होती हैं रबी की फसलें।
आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। अब सबसे पहले देखिएगा, फसलें दो तरह की होती हैं, एक होते हैं फूड ग्रेन्स और एक होते हैं cash grains. Cash grains fooding crop और आप, अ, कैश क्रॉप भी बोल सकते हैं। फूडिंग क्रॉप ऐसी फसलें होती हैं जिन्हें किसान पहले अपने लिए रोकता है और फिर बची हुई क्वांटिटी को सेल यानी बेच देता है। जबकि कैश क्रॉप ये होती हैं कि पूरा पूरा किसान सेल कर देता है, बेच देता है और फिर अगर किसान को आवश्यकता है तो वो मार्केट से परचेज कर लेता है, मार्केट से खरीद लेता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे खाद्यान्न फसलें, फूडिंग क्रॉप, तो खाद्यान्न फसलें भारतीय कृषि में खाद्यान्न, भारतीय फसल कृषि में खाद्यान्न फसलों का एक विशेष स्थान है। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण ये है कि हमारा देश दुनिया में सबसे बड़ा चावल यानी राइस एक्सपोर्ट करने वाला देश है। दुनिया में सबसे ज्यादा चावल अगर कोई देश एक्सपोर्ट करता है तो वो भारत करता है। संपूर्ण भारत में जितनी, जितनी क्रॉपिंग की जाती है, जितनी फसलें बोई जाती हैं, उसका लगभग टू थर्ड फूडिंग ग्रेन्स यानी खाद्यान्न फसलें होती हैं। और अनाज की संरचना के आधार पर जो खाद्यान्न फसल होती हैं उनको दो भागों में बांटा जाता है। पहला है अनाज, दूसरा है दाल। अनाज केरलेस एंड पल्सेस, पल्सेस मतलब दाल होती हैं। और अनाज की बात करें हम तो इसमें देखिएगा गेहूं भारत में कुल बोए गए क्षेत्र का लगभग 54% भाग अनाज बोए जाते हैं। और हां, ये बहुत औसम पॉइंट है, भारत लगभग 11% अनाज जो है वो क्या करता है, उगाता है। और अमेरिका और चीन के बाद भारत तीसरे स्थान पर आता है। अमेरिका और चीन के बाद भारत थर्ड पोजीशन पर आता है। भारत में विभिन्न प्रकार के अनाजों का उत्पादन किया जाता है और इन्हें मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है। एक होता है उत्तम अनाज, चावल और गेहूं। दूसरा होता है मोटे अनाज, जैसे ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, मक्का हो गया, रागी हो गया। चावल और गेहूं ये उत्तम अनाज हैं और मोटे अनाज में इन दोनों को रखा गया है। अच्छा, अब देखिएगा चावल की बात करें, पहले तो मैं आपको बता दूं हमारे देश की मेन फूडिंग क्रॉप चावल है और हमारा देश भारत दुनिया में सेकंड पोजीशन पर सबसे ज्यादा चावल उत्पादित करने वाला देश है। यहां हम आपको यह भी बताना चाहेंगे कि चावल निर्यात करने में भी भारत फर्स्ट पोजीशन पर आता है। सबसे पहले चावल उगाने के लिए उपजाऊ चिकनी मिट्टी होनी चाहिए।
दूसरा, जो यहां वर्षा है वो 75 से 200 सेंटीमीटर होनी चाहिए और तापमान लगभग 20 से 40 डिग्री होना चाहिए, 20 से 40 डिग्री तापमान होना चाहिए। दूसरी बात, हम पूरी दुनिया का लगभग 21% चावल प्रोड्यूस करते हैं और चाइना और, अ, चाइना के बाद हम दुनिया में सेकंड पोजीशन पे आते हैं राइस प्रोड्यूस करने के लिए। देश के बोए गए क्षेत्र का लगभग एक चौथाई यानी 25% भाग पे भारत में चावल होता है और मुख्य रूप से पंजाब, पश्चिम बंगाल हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, पंजाब हो गया, यहां चावल बोया जाता है। जबकि पंजाब, तमिलनाडु और हरियाणा ये ऐसे राज्य हैं जहां चावल की प्रति हेक्टेयर पैदावार सबसे अधिक है, जहां चावल की प्रति हेक्टेयर पैदावार सबसे अधिक है, ऐसा वाला। फिर ये तो चावल की राइस की बात की हमने। फिर उसके बाद ये देखिएगा, ये दुनिया के टॉप 10, अ, राइस प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, यानी चावल उत्पादित करने वाले देश हैं, जिनमें फर्स्ट नंबर पे आप देख रहे हैं चाइना है, सेकंड नंबर पे इंडिया है, थर्ड नंबर पे इंडोनेशिया है, फोर्थ नंबर पे बांग्लादेश है और फिफ्थ नंबर पे जो है वियतनाम है, फिफ्थ नंबर पे वियतनाम है। ये चावल उत्पादित करने वाले देश हैं। जबकि हम लोग बात करें आगे, अगर हम लोग बात करें आगे तो अगला है भारत, और भारत में चावल में फर्स्ट पोजीशन पे है आपका वेस्ट बंगाल, सेकंड पोजीशन पे है उत्तर प्रदेश, थर्ड पोजीशन पे है पंजाब और पर हेक्टेयर के मामले में पंजाब है फर्स्ट पोजीशन पे। फिर उड़ीसा और बिहार चावल प्रोड्यूस करने के लिए, आ, फेमस हैं। फिर उसके बाद गेहूं, भारत की दूसरी प्रमुख खाद्य फसल, और गेहूं के लिए जलोढ़ मिट्टी यानी एल्यूवल सोइल, जलोढ़ मिट्टी एल्यूवल सोइल जो है वो, अ, गेहूं के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। और गेहूं के लिए एवरेज, अ, बारिश होनी चाहिए, एवरेज टेम्परेचर होना चाहिए और औसत, और ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा ठंडी होनी चाहिए। किसके लिए? गेहूं के लिए। अच्छा, अब देखिएगा भारत में दूसरा प्रमुख अनाज है गेहूं। पूरी दुनिया का सा-, हम लोग 12% लगभग गेहूं उत्पादित करते हैं और गेहूं उत्पादन में भी हम लोग सेकंड पोजीशन, द्वितीय स्थान पर आते हैं। देश के कुल 14% भाग पर गेहूं की खेती होती है। और गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, पंजाब हरियाणा हो गया और राजस्थान हो गया, ये गेहूं उत्पादन के लिए फेमस हैं। पंजाब और हरियाणा में गेहूं की उत्पादकता सबसे अधिक है, सबसे ज्यादा है गेहूं की उत्पादकता पंजाब और हरियाणा में, प्रति हेक्टेयर भी आप कह सकते हैं। देखिए ये गेहूं उत्पादन करने वाले देश हैं जिनमें फर्स्ट नंबर पे चाइना है, सेकंड नंबर पे इंडिया यानी भारत है, थर्ड नंबर पे रसिया रूस है और फोर्थ नंबर पे जो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी अमेरिका आता है और फिफ्थ नंबर पे जो है वो कनाडा आता है। तो इस तरह से ये गेहूं के क्या हैं, प्रमुख उत्पादक देश है, गेहूं के प्रमुख उत्पादक देश है। अच्छा, फिर उसके बाद नेक्स्ट वन अगली बात करें तो भारत की, हमारे देश में गेहूं उत्पादन में फर्स्ट पोजीशन पे उत्तर प्रदेश है, सेकंड पोजीशन पे मध्य प्रदेश है, थर्ड पोजीशन पे पंजाब है, फोर्थ पोजीशन पर हरियाणा है गेहूं के उत्पादन में। अब मोटे अनाज की बात करें तो देखिए सर, मोटे अनाज हमारे देश के कुल 16.5% भाग पर बोए जाते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, ये दक्षिण और मध्य भारत के अर्ध शुष्क क्षेत्रों में प्रमुख खाद्य फसल है वहां। अच्छा, महाराष्ट्र राज्य अकेले ही देश में आधे से अधिक ज्वार का उत्पादन करता है, सबसे ज्यादा, और फिर कर्नाटक, फिर मध्य प्रदेश। दक्षिण भारत में यह खरीफ और रबी दोनों ऋतुओं में बोया जाता है। उत्तर भारत में यह खरीफ की फसल है और मुख्य रूप से चारे के रूप में, चारे मतलब पशुओं के लिए जो चारा होता है, ज्वार का प्रयोग उनके लिए किया जाता है। अच्छा, फिर उसके बाद बाजरा। बाजरा भारत के पश्चिमी और उत्तर पश्चिम भागों में गर्म और शुष्क जलवायु में बाजरा बोया जाता है। इसे एकल या मिश्रित रूप में भी बोया जा सकता है, यानी आप इसे सिंगल या इसके साथ मल्टीग्रेन यानी कोई और फसल भी उगा सकते हैं। इसे हम लोग मिश्रित कृषि कहते हैं। अच्छा, और प्रमुख उत्पादक राज्यों में जैसे महाराष्ट्र है, गुजरात है, उत्तर प्रदेश है, ये सारे के सारे जो हैं वो अन्य राज्य हैं। अच्छा, फिर उसके बाद नेक्स्ट मंथ अगली बात करें मक्का, मेजी, ये भारत के कुल बोए गए क्षेत्रफल के लगभग साढ़े तीन प्रतिशत भाग पर मक्का बोया जाता है। इसमें मुख्य रूप से कर्नाटक, मध्य प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना राज्यों को रखा गया है। मक्के की पैदावार दक्षिण भारत के राज्यों में अधिक है, जो कि मध्य भारत तक आते आते कम हो जाती है, और नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में इसकी कृषि कृषि बहुत कम होती है। उत्तर भारत में इसकी खेती बहुत कम होती है। फिर दालें, देखिए दाल भारतीय भोजन का प्रमुख आहार है। दाल रोटी बोला ही जाता है हमारे देश में, और दाल क्या है, प्रोटीन का सबसे अच्छा स्रोत है। इसलिए भारतीय थाली में और भारतीय थाली में और भारतीय खेती में दाल का एक महत्वपूर्ण स्थान है। देखिएगा, शाकाहारी भोजन में ये प्रोटीन का सबसे प्रमुख आधार है। ये फसलदार फसलें हैं। नाइट्रोजन के यौगिकीकरण के कारण प्रकृति में आ, मिट्टी की प्रकृति में उर्वरकता को भी बढ़ा देती हैं। भारत में दालों का प्रमुख उत्पादक देश है और विश्व की लगभग 20% दालें भारत में प्रोड्यूस की जाती हैं। दालों की खेती दक्कन का पठार, मध्य पठार भागों में और उत्तर पश्चिम आ, मतलब राजस्थान वाले क्षेत्रों में की जाती हैं। देश के कुल बोए गए क्षेत्र के लगभग 11% भाग पर दाल की खेती होती है और विश्व में जो है वो 20% दालें हम प्रोड्यूस करते हैं। और मध्य प्रदेश सबसे ज्यादा दाल प्रोड्यूस करने वाला राज्य है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा दालें जो हैं वो प्रोड्यूस की जाती हैं। अच्छा, फिर उसके बाद दालों के बाद चना। चना उपोष्ण कटिबंधीय जो है वो क्षेत्रों की एक फसल है और ये भी प्रोटीन का एक स्रोत है और यह मुख्यतः अधिक वर्षा मुख्यतः वर्षा अधिक फसल है जो देश के मध्य, मध्य मतलब मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड यहाँ होती है। पश्चिम और उत्तर पश्चिम भाग में रबी की ऋतु में बोई जाती है। देश के कुल बोए गए क्षेत्र में इसका जो एरिया है वो 2.8% है और सबसे ज्यादा प्रोड्यूसिंग स्टेट मध्य प्रदेश है, फिर उत्तर प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, फिर आंध्र प्रदेश है, फिर तेलंगाना और फिर राजस्थान है। ये प्रमुख क्या हैं, क्षेत्र हैं चने के। अच्छा, अरहर, तूर की दाल, ये तो बहुत फेमस है और तूर की दाल में इसे लाल चना या पीजन पी के नाम से भी जाना जाता है।
देश के मध्य और दक्षिणी भागों में ये शुष्क भागों में वर्षा आधारित परिस्थितियों तथा सीमांत भू क्षेत्रों में बोई जाती है। भारत के कुल बोए गए क्षेत्र के मात्र दो प्रतिशत भाग पर इसकी खेती होती है। और इसमें मैं आपको बताऊं, अरहर उत्पादन का वन थर्ड अकेले महाराष्ट्र राज्य में उत्पादित होता है। अकेले महाराष्ट्र राज्य में इतनी इनकी कृषि की जाती है। अरहर के बाद तिलहन, ऑयल सीड्स। तो ऑयल सीड्स की बात अगर हम करें तो सर सुनिएगा, हमारे देश में ऑयल सीड्स यानी तिलहन में कुल नौ फसलों को रखा गया है। कुल नाइन क्रॉप्स को ऑयल सीड्स में यानी फसलों में रखा गया है और खाद्य तेल उत्पादन के लिए तिलहन की खेती की जाती है। अब देखिए, मालवा का पठार हो गया, मराठवाड़ा हो गया, गुजरात, राजस्थान, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश तेल के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। लेकिन हमारे देश में ऑयल सीड्स के लिए, तिलहन उत्पादन के लिए जो सबसे फेमस राज्य है वो है एमपी मध्य प्रदेश, वो है एमपी मध्य प्रदेश। और सुनिएगा, देश के कुल बोए क्षेत्र का क्षेत्र के लगभग चौदह प्रतिशत भाग पर तिल की आ, तिल के आ, सॉरी तेल की फसलें बोई जाती हैं। तिलहन फसलों में भारत में मुख्य रूप से मूंगफली हो गई, सरसों हो गई, सोयाबीन हो गई, सूरजमुखी हो गई, ये सारी फसलें आती हैं या उगाई जाती हैं। अच्छा, अब देखिए तिलहन में जैसे मूंगफली हो गई, सरसों एवं तोराई हो गई, सोयाबीन हो गई, सूरजमुखी हो गई। अब मूंगफली में गुजरात है, तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश है और भारत विश्व का 18.2% मूंगफली का उत्पादन करता है। यह देश के कुल शस्य क्षेत्र का 3.6 प्रतिशत क्षेत्रफल पर बोई जाती है। ये उप सरसों और तोरई, ये तोरिया, आ, ये जो है उपोष्ण कटिबंधीय फसल है और भारत के उत्तर पश्चिम भागों में रवि रबी ऋतु में बोई जाती है। और इसके साथ साथ इसका वन थर्ड जो है वो केवल राजस्थान राज्य में होता है। अच्छा, सोयाबीन प्रोटीन का अच्छा स्रोत है, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में होता है और सूरजमुखी संचित कृषि क्षेत्र में उत्पादित होता है और कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में इसकी खेती की जाती है। अच्छा, फिर उसके बाद नेक्स्ट वन रेशेदार फसलें, तो फाइबर क्रॉप्स। फाइबर क्रॉप्स की बात करें तो देखिए इसमें आता है, इसमें देखिए भारत में कपड़ा, थैला, बोरा, अन्य प्रकार के सामान बनाने के लिए रेशेदार फसलों को उगाया जाता है। कपास तथा जूट भारत की दो प्रमुख रेशेदार फसलें हैं। कपास में, कपास के उत्पादन में चीन के बाद भारत विश्व में दूसरे स्थान पर आता है और देश के समस्त बोए गए क्षेत्र का लगभग 4.7% क्षेत्रफल पर कपास बोया जाता है। गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, तेलंगाना हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, ये प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र हैं, ये प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र हैं। फिर उसके बाद बात करें तो ये प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र हैं। फर्स्ट पोजीशन पर गुजरात है क्योंकि यहाँ काली मिट्टी का क्षेत्र है, फिर महाराष्ट्र है, फिर आपका तेलंगाना है, फिर आंध्र प्रदेश है, फिर मध्य प्रदेश है, कर्नाटक है और पंजाब है। ऐसा। अच्छा, अब बात करते हैं किसकी, जूट की। गोल्डन फाइबर कहते हैं सर जूट को, जूट को गोल्डन फाइबर कहते हैं। और भारत जूट के लिए पूरी दुनिया में फेमस था, लेकिन बंगाल विभाजन के समय इसका क्षेत्र जो है वो कहाँ चला गया, तो वो चला गया आपका जो है बांग्लादेश में, और इंडस्ट्री उद्योग वो रह गया कहाँ, भारत में। इसीलिए ये जो है वो बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुई इसकी खेती। और इसमें देखिएगा जरा, भारत में विश्व का लगभग 60% जूट उत्पादन किया जाता है। भारत में लगभग विश्व का 60% जूट उत्पादन किया जाता है। यह भारत के कुल बोए गए क्षेत्रफल का लगभग 0.5% है। और पश्चिम बंगाल भारत में सबसे ज्यादा जूट उत्पादित करता है, वो भी 60%, 60% जूट का उत्पादन वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल करता है। ये राज्य हैं जैसे आपका वेस्ट बंगाल हो गया, बिहार हो गया, असम हो गया और आंध्र प्रदेश हो गया, ये सारे राज्य हैं। अन्य फसलों की बात करें तो गन्ना, चाय, कॉफी ये भारत की अन्य महत्वपूर्ण फसलें हैं। गन्ना की बात करें तो हम ब्राजील के बाद सेकंड पोजीशन पे हैं जो हम लोग शुगर केन यानी गन्ने का उत्पादन करते हैं। भारत में लगभग विश्व के 19% गन्ने का उत्पादन किया जाता है। बोए गए क्षेत्रफल का 2.4% हिस्से पर गन्ने की खेती की जाती है। अकेला उत्तर प्रदेश पूरे देश का लगभग 40% गन्ना उगाता है। इसके अलावा महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश हो गया, ये प्रमुख कैसे क्षेत्र हैं तो शुगर केन प्रोड्यूसिंग स्टेट हैं।
गन्ना उत्पादक राज्य हैं। आप इसे मैप के माध्यम से समझ सकते हैं। उत्तर प्रदेश फर्स्ट पोजीशन पे है, महाराष्ट्र सेकंड पोजीशन पे है, थर्ड नंबर पे कर्नाटक है, फोर्थ नंबर पे तमिलनाडु है। इस तरह से ये गेहूं गन्ना उत्पादक शुगर केन जो है प्रोड्यूसिंग स्टेट है। चाय, ये देखिए चाय एक रोपड़ कृषि है जिसका प्रयोग पेय पदार्थ के रूप में किया जाता है। और भारत में भा, विश्व में भारत चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। लगभग 21.8 प्रतिशत चाय का उत्पादन भारत में किया जाता है और उसका भी लगभग 54%, 53.2% चाय केवल असम में उत्पादित की जाती है। असम के अलावा जैसे वेस्ट बंगाल हो गया, तमिलनाडु हो गया, ये अन्य चाय उत्पादक क्या हैं, राज्य हैं। ये अन्य चाय उत्पादक राज्य हैं। जैसे यहां देखिएगा Assam largest producer of tea, ये फिर उसके बाद वेस्ट बंगाल है, फिर तमिलनाडु है, केरल और कर्नाटक है, ये प्रमुख क्या हैं, चाय उत्पादक राज्य हैं। फिर आता है कॉफी। भारत विश्व में लगभग 3.7% कॉफी प्रोड्यूस करता है। कॉफी उत्पादन के आधार पर हमारा दुनिया में सातवां स्थान है। भारत में कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु मुख्य रूप से कॉफी की कृषि की जाती है। अकेले कर्नाटक में आप समझिएगा लगभग टू थर्ड, आप कह सकते हैं लगभग 65% खेती कर्नाटक में कॉफी की की जाती है। कर्नाटक सबसे बड़ा कॉफी उत्पादक राज्य है। अच्छा, फिर कॉफी, ये कर्नाटक कॉफी के लिए है, फिर केरला है और फिर तमिलनाडु है। अब देखिएगा कुछ एक रेवोल्यूशन है जैसे ब्लैक रेवोल्यूशन। ब्लैक रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? पेट्रोलियम प्रोडक्ट या पेट्रोलियम प्रोडक्शन से रिलेटेड है। ब्लू रेवोल्यूशन ये फिश प्रोडक्शन, मछली उत्पादन से है। ब्राउन रेवोल्यूशन लेदर और कोको से है। और golden fibre revolution jute production है। Silver fibre revolution cotton production से है। गोल्डन रेवोल्यूशन, गोल्डन रेवोल्यूशन ये किससे रिलेटेड है? तो हॉर्टिकल्चर हो गया, हनी हो गया, फ्रूट प्रोडक्शन हो गया। फिर सिल्वर रेवोल्यूशन एग प्रोडक्शन से रिलेटेड है। Green revolution food grain production, food grain production खाद्य फसलें, और इसमें भी चावल को टारगेट किया गया था, लेकिन इसका सबसे ज्यादा इफेक्ट जो पड़ा वो गेहूं के उत्पादन पे। अच्छा, फिर ग्रे रेवोल्यूशन फर्टिलाइजर्स के लिए है, रेड रेवोल्यूशन मीट और टमाटो प्रोडक्शन के लिए है, येलो रेवोल्यूशन ऑयल सीड्स के लिए है, white revolution dairy milk production के लिए है, और राउंड रेवोल्यूशन तो आलू उत्पादन के लिए है। राउंड रेवोल्यूशन आलू उत्पादन के लिए है। चलिएगा अब देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। देखिएगा, लिखा है निम्न में से कौन सा संचित क्षेत्रों में भू निम्नीकरण का प्रमुख प्रकार है? अवनालिका अपरदन, मृदा लवणता, वायु अपरदन और भूमि पर सिल्ट का जमाव। क्वेश्चन कह रहा है कौन सा संचित क्षेत्र में भूनिम्नीकरण यानी भूमि को कम करने का एक प्रमुख प्रकार है। तो देखिए भूमि पर सिल्ट का जमाव, भूमि पर सिल्ट के जमाव से भूमि की जो है वो क्वांटिटी कह सकते हैं या संचित क्षेत्र की क्वांटिटी जो है वो कम होती है। फिर शुष्क कृषि में निम्न में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है? तो गन्ना, शुगर केन। शुगर केन को खूब सारा पानी चाहिए, जितना पानी हो सकता है आप दे दीजिए शुगर केन को। जबकि ज्वार, मूंगफली और रागी ये शुष्क कृषि की फसलें हैं। अगला लिखा है कौन से देश में गेहूं चावल की अधिक उत्पादकता की किस्में विकसित की गई हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका ऑप्शन है। निम्नलिखित में से कौन से देशों में गेहूं चावल की अधिक उत्पादकता की किस्में विकसित की गई हैं? तो मैक्सिको और सिंगापुर, यहां जो है वो क्या की गई हैं? गेहूं और चावल की अधिक किस्में जो है वो विकसित की गई हैं। और उसके बाद एक किसान अपने खेतों में गेहूं की फसल काटने के बाद फलियां बोता है, वह निम्नलिखित में से किस कृषि पद्धति का अनुसरण कर रहा है? ऑप्शन है आपके मल्टीपल क्रॉपिंग, फिर है क्रॉप रेस्टोरेशन, फिर है फ्लो फील्ड और फिर है मिक्स्ड क्रॉपिंग। यानी गेहूं की फसल काटने के बाद उसने फलियां बो दी हैं, तो इसे हम लोग कहते हैं क्रॉप रेस्टोरेशन, मतलब सस्य आवर्तन। सस्य आवर्तन जिसके बाद, जिसमें फसल काटने के बाद दूसरी फसल बोई जाती है, ऐसा। ये हमारा आज का टॉपिक था। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। इसके साथ ही थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।